हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास इलेवेंथ का math chapter five complex number and quadratic equation का Miscellaneous Exercise का Question no.13 देखेंगे। तो चलिए देखते हैं Question no.13 हम लोग का क्या है। Find the modulus and arguments of the complex number. इसका हम लोग क्या करना है, modulus फाइंड करना और आर्गुमेंट्स फाइंड करना है। तो कैसे करेंगे, तो चलिए जो दिया इसको पहले एक बार लिख लेते हैं। वन प्लस टू आई अपॉन में वन माइनस थ्री आई। अब इसका हम लोग क्या करेंगे, देखिए आयोटा नीचे नहीं रहता तो हम लोग क्या करेंगे, इसी नंबर से क्या करेंगे, ऊपर भी मल्टीप्लाई कर देंगे नीचे भी मल्टीप्लाई कर देंगे, बस साइन जो है वो क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। साइन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए वन को वन से करेंगे तो वन, फिर क्या होगा plus into plus plus, one को थ्री आई से करेंगे तो three I, plus into plus plus, two I को वन से करेंगे तो टू आई, और plus into plus plus, two I को थ्री से आई, थ्री आई से करेंगे तो सिक्स आई स्क्वायर। अपॉन में क्या हो जाएगा, देखिए ये ए माइनस बी का क्या है, ए माइनस बी और ए प्लस बी, एक फॉर्मूला होता है हम लोग कौन सा, A square minus B, B square. तो बी के प्लेस में थ्री आई है तो थ्री आई का square, A minus B A plus B. मैंने पिछले क्वेश्चन में भी आपको बताया था, ट्वेल्व क्वेश्चन में, फिर से बता रहा हूँ। ये हम लोग का फॉर्मूला होता है। क्या होता है फॉर्मूला, देखिए ए माइनस बी और ए प्लस बी क्या होता है, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, A square minus B square. इसको आप हमेशा याद रखिएगा। अब चलिए इसको सॉल्व कर देंगे हम लोग, क्या हो जाएगा, वन आ जाएगा, plus three I plus two I कितना हो जाएगा, प्लस फाइव आई, और यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस, और देखिए सिक्स आई स्क्वायर का वैल्यू कितना होता है, माइनस वन। याद रखिएगा आई स्क्वायर का वैल्यू क्या होता है, माइनस वन होता है। मैं यहाँ पे छोटा सा करके दिखा रहता हूँ, आई स्क्वायर का वैल्यू माइनस वन होता है। वन का स्क्वायर वन माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन और आई का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखेंगे हम लोग क्या हो जाएगा, वन प्लस फाइव आई, यहाँ पे क्या प्लस इंटू माइनस माइनस क्या हो जाएगा सिक्स, अपॉन में क्या हो जाएगा वन माइनस नाइन और आई स्क्वायर का वैल्यू माइनस वन हो जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, देखिए ये हो जाएगा प्लस वन है माइनस सिक्स से क्या हो जाएगा माइनस फाइव बचेगा, सिक्स में से वन माइनस करेंगे तो फाइव बचेगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस फाइव आई, यहाँ पे क्या हो जाएगा वन प्लस, क्योंकि माइनस इंटू माइनस प्लस होता है, और यहाँ पे नाइन हो जाएगा। अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग क्या होगा आगे। तो चलिए हम लोग इसको क्या करेंगे, नेक्स्ट पेज में बनाते हैं, नेक्स्ट पेज में बनाते हैं। एक बार लिख लेता हूँ मैं क्या आया है, minus five minus five plus five I upon में वन प्लस नाइन। चलिए मैंने आपके लिए लिख दिया इस पेज में। अब चलिए इसको सॉल्व करेंगे। तो कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए यहाँ पे फाइव कॉमन निकाल लेते हैं, क्या बचेगा अंदर में वन प्लस आई, और यहाँ पे कितना हो जाएगा टेन, कैंसिल हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव, और सॉरी यहाँ पे माइनस भी है ना, माइनस बचेगा यहाँ पे, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, क्या हो जाएगा minus one plus I upon में टू। इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, minus one by two plus I by two. ये हम लोग का क्या हो गया, हम लोग का ये आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, अब ध्यान से देखिए हम लोग क्या करेंगे। अब हम लोग modulus निकालने के लिए क्या करते हैं, तो z equal to हम लोग का इतना है ना, लेट z equal to इतना है हम लोग का, जो z equal to कितना है minus one by two plus one by two और आई ना। तो हम लोग कंपेयर करते हैं किससे, z equal to x plus i y से। यहाँ से हम लोग क्या निकालते हैं, एक्स का वैल्यू कितना है माइनस वन बाय टू और वाई का कितना है हम लोग का वन बाय टू। हम लोग क्या करते हैं modulus निकालने के लिए, ये हो जाएगा हम लोग का क्या x square plus y square, यहाँ पे क्या हो जाएगा हम लोग का एक्स स्क्वायर यानी कि कितना हो जाएगा हम लोग का one by minus one by two का whole square plus y square यानी कि वन बाय टू का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा देखते हैं हम लोग, इसका क्या हो जाएगा one by four plus one by four, यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, एलसीएम लेंगे तो फोर वन प्लस वन। अब यहाँ पे देखेंगे क्या हो जाएगा, ऐड कर देंगे तो टू बाय फोर कैंसिल हो जाएगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, क्या आएगा वन बाय रूट टू आ गया। ये हम लोग का क्या आ गया, आर आ गया। अब चलिए यहीं पे बगल में ही मैं आपको, अब ये तो हम लोग का modulus निकल गया, अब आर्गूमेंट्स निकाल के बता रहा हूँ कैसे निकालते हैं हम लोग, अल्फा निकालते हैं ना, आर्गूमेंट्स कैसे निकालते हैं, अल्फा हम लोग थीटा इक्वल टू करते हैं, हम अल्फा निकालते हैं, क्या निकालते हैं अल्फा। अल्फा इक्वल टू क्या होता है tan inverse y by x का मोड, यहाँ पे हो जाएगा tan y के प्लेस में कितना हो जाएगा, देखिए y के प्लेस में हो जाएगा वन बाय टू, y के प्लेस में one by two upon x के प्लेस में माइनस वन बाय टू, क्या हो जाएगा माइनस वन बाय टू हो जाएगा, ये हम लोग का मोड का है। अब यहाँ पे देखिए tan इनवर्स क्या हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा वन बाय माइनस वन। अब हम लोग जानते हैं इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, हम लोग का क्या हो जाएगा माइनस वन होगा, मोड के अंदर हम लोग जानते हैं मोड के अंदर माइनस नहीं रहता है, यहाँ पे क्या हो जाएगा वन हो जाएगा। अब हम लोग tan इनवर्स वन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, tan पाई बाय फोर लिख सकते हैं। टेन टेन इनवर्स से टेन कैंसिल हो जाए, क्या बचेगा पाई बाय फोर, हम लोग का अल्फा आ गया। अब यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो हम लोग क्या होगा, यहाँ पे एक्स एक्सिस में यहाँ सब प्लस होता है, वाई एक्सिस में इधर सब प्लस होता है, और यहाँ पे एक्स एक्सिस में यहाँ वैल्यू जो होता है माइनस होता है और वाई एक्सिस में नीचे माइनस होता है। तो हम लोग का यहाँ पे क्या है देखिए एक्स इक्वल टू माइनस है और वाई में क्या है प्लस है, यानी कि minus one by two plus one by two कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, हम लोग का आ जाएगा सेकेंड क्वाड्रेंट में। तो हम लोग लिख देंगे theta lies in second quadrant, second quadrant में हम लोग को क्या कर रहा है, लाई कर रहा है। तब हम लोग का क्या हो जाएगा, जो थीटा इक्वल होता है वो क्या होता है pi minus alpha, pi alpha का वैल्यू पाई बाय फोर हो जाएगा हम लोग का। एलसीएम ले लेंगे क्या हो जाएगा फोर, यहाँ पे फोर पाई माइनस पाई क्या आ जाएगा theta equal to three pi by four, ये हम लोग का क्या हो जाएगा आंसर। सो स्टूडेंट वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.